गाइस, जैसा कि पिछले episode Ben versus Vilgax part 1 में हमने देखा था, Vilgax 10 दुनिया का विजेता बनकर बेन को फाइट की चुनौती देता है, जो जीता अर्थ उसकी। बेन और उसके दोस्त देखते हैं Vilgax तो पहले से भी ज़्यादा ताकतवर हो गया है और वो बेन की ओमनिट्रिक्स को हैक करने की कोशिश करते हैं, जिसमें एजमत उन्हें वार्न भी करता है, ऐसा मत करो बेन, अभी तुम तैयार नहीं हो। पर बेन एजमत की बात नहीं मानता और प्रोसेस जारी रखता है और गड़बड़ी के चलते ओमनिट्रिक्स ओवरलोड हो जाती है और वहाँ पर एक ज़ोरदार धमाका होता है। अब पार्ट 2, तो पार्ट 2 की शुरुआत में धमाके का धुआं हट जाता है और सबसे पहले ग्वेन बाहर निकलती है और फिर क्रोमास्टोन। ग्वेन खुश हो जाती है, बेन उठ गया कि तभी क्रोमास्टोन के बगल में स्पाइडर मंकी आ जाता है। ग्वेन हैरान हो जाती है, एक और बेन, और वो दोनों भाग जाते हैं। ग्वेन चिल्लाती है, रुको, कहाँ भाग रहे हो तुम दोनों? कि तभी पीछे से आवाज़ आती है, ये तुम क्या कह रही हो, मैं तो यहीं पर हूँ। और बेन भी बाहर निकल जाता है, लेकिन बेन के सामने से गूप निकलता है और गूप भी भाग जाता है। बेन कहता है मैं यहाँ भी हूँ और दोनों परेशान हो जाते हैं। फिर उन्हें केविन की आवाज़ सुनाई देती है और जब वो उसके पास जाते हैं तो कुछ ऐसा देखते हैं जिसे देखने के बाद आप भी हैरान हो जाओगे। इसे देखने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अभी लाइक करिए और सब्सक्राइब बटन भी दबा दीजिए। वो दोनों देखते हैं केविन तो पहले की तरह मॉन्स्टर में बदल गया है, जिसको देखकर केविन को काफ़ी गुस्सा आ जाता है। ग्वेन बोलती है, कुछ नहीं होता केविन, दोबारा नॉर्मल होने की कोशिश करो। और केविन कोशिश करने लगता है पर इससे कुछ नहीं होता। वो बेन को मदद करने को कहते हैं पर बेन उन्हें दिखाता है, यहाँ देखो, मेरी वॉच से क्रोमास्टोन, गूप, स्पाइडर मंकी और वे भी गायब है, पता नहीं वो कैसे भाग गए। फिर ओमनिट्रिक्स से दोबारा एजमत का बड़ा सा होलोग्राम बाहर निकलता है और एजमत कहते हैं, मैंने बताया था ओमनिट्रिक्स के साथ छेड़छाड़ करने का क्या नतीजा होगा, अब भुगतो। अगर तुम उन एलियंस को 24 घंटों के अंदर अंदर ओमनिट्रिक्स के अंदर ना ला पाए तो वो एलियन तबाह हो जाएंगे और तुम हमेशा के लिए उनकी शक्तियाँ खो दोगे। बेन पूछता है, तो मैं उन्हें कैसे पकड़ूं? एजमत बताते हैं, उनके करीब जाकर ओमनिट्रिक्स को कैप्चर मोड पर सेट करके बाकी अपने आप हो जाएगा। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी बेन टेनिसन, फिर कभी मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगा। ग्वेन उन्हें अपने मैजिक से ढूंढने की भी कोशिश करते पर वो सभी बेन के जैसे थे। तो फिर केविन उन्हें बताता है, ये मुश्किल नहीं है, उनके पास ओमनिट्रिक्स है, हम अपने बैजेस की मदद से उन्हें ढूंढ सकते हैं। और उन्हें ढूंढने निकल पड़ते। कार में बेन कहता है,
हे केविन, प्लीज जरा फिर से नॉर्मल हो जाओ ना। तुम्हारी ये बदसूरत शक्ल देखकर बोर हो गया हूँ।
जिसको सुनकर केविन बहुत गुस्सा हो जाता है। बेन उसे इसके लिए सॉरी भी बोलता है। ग्वेन उसे कहती भी है, तुम मॉन्स्टर नहीं हो केविन, तुम जल्दी ठीक हो जाओगे। कि तभी उनके बैच पर क्रोमास्टोन का सिग्नल आ जाता है, जो कि अपनी भड़ास उतार रहा था, जिसको बुलाने के लिए बेन ने देखो क्या किया।
आ जाओ क्रोमा स्टोन, प्यारे क्रोमा स्टोन।
केविन वो कोई डॉगी नहीं है कहकर सीधा उस पर अटैक करने आता है, पर क्रोमास्टोन उसे दूर गिरा देता है। लेकिन अब तो केविन मॉन्स्टर है, वो अपना फेवरेट हथियार बनाकर क्रोमास्टोन पर दे मारता है, लेकिन फिर से क्रोमास्टोन उसे दूर गिरा देता है और रेनबो फायर करता है। लेकिन इस बार ग्वेन उसे बचा लेती है, पर ज़्यादा देर तक नहीं, जिसको देखते हुए बेन बदलता है अपचक में और क्रोमास्टोन की रेनबो लेज़र खाकर उसी पे मारने लगता है, जो देखने में काफ़ी मस्त लग रहा था। ग्वेन बोलती है ये दोनों तो ऐसे ही खेलते रहेंगे, मुझे ही बीच में जाना होगा। लेकिन ग्वेन भी कुछ नहीं कर पाती, जिससे वो तीनों टेंशन में आ जाते हैं। अब क्या करें कि तभी केविन अपना जोरदार पंच मारकर क्रोमास्टोन को ढेर कर देता है और बेन वापस क्रोमास्टोन को ओमनिट्रिक्स के अंदर ले लेता है। फिर वो अगले एलियन के लिए निकल जाते हैं। वो काफ़ी देर से चल रहे थे। ग्वेन अपने लैपटॉप में देखकर बेन को बताती है, बेन तुम्हें अपनी पूरी ताकत से लड़ना होगा, Vilgax ने 10 दुनियाओं के सबसे ताकतवर हीरोज़ को हराया है। बेन अभी भी फुल जोश में था। फिर ग्वेन बताती है, अच्छा तुम्हें डरना चाहिए, जिन हीरोज़ को उसने हराया उनकी पावर्स भी उसके अंदर है, जिसको सुनकर बेन अब डरने लगता है, क्योंकि अभी भी बेन की वॉच खराब थी, जिससे केविन और बेन के बीच बहस होने लगती है कि तभी उनकी कार स्पाइडर मंकी के जाल में फंस जाती है। स्पाइडर मंकी ग्वेन को अपने जाले में फंसा देती है। बेन और केविन भी जाले में कूदते हैं। केविन बताता है स्पाइडर मंकी ग्वेन की ओर अंडे देने आ रही है, जिससे बच्चे निकलेंगे और ग्वेन के ब्रेन को खा जाएंगे। बकवास बंद करो केविन, कहकर बेन ब्रेमस्टोन में बदलकर ग्वेन को छुड़ा देता है और नीचे केविन ग्वेन को कैच कर देता है और दोनों लैला मजनू के बीच प्यार झलकता है। बेन स्पाइडर मंकी को चुपचाप ओमनिट्रिक्स के अंदर आने को कहता है, पर स्पाइडर मंकी उस पर जाले फेंकता रहता है और थोड़ी देर बाद बेन को अपने पूरे कब्जे में ले लेता है और उसके काफ़ी पास आ जाता है। ग्वेन बेन को कहती है वो तुम्हारे काफ़ी पास है, उसे एब्जॉर्ब कर लो। और बेन स्पाइडर मंकी को भी अपनी ओमनिट्रिक्स के अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है और फिर से तीसरे एलियन की ओर निकल पड़ते हैं। बस 2 एलियन कैप्चर करना बाकी थे। 5 घंटे बाद बेन को Vilgax से भी लड़ना था कि उन्हें गूप भी मिल जाता है जो नीचे गटर में था। वो तीनों गटर के अंदर जाते हैं, जहाँ पर बेन एक फनी जोक मारता है, ईयू यहाँ तो गटर जैसी बदबू है। ग्वेन कहती है बेकार जोक्स मारना बंद करो। बेन तो यहाँ फुल मजे लेता है। पहले वो मगरमच्छ के नाम पे केविन को डराता है। केविन तो इतना डर गया था कि ऊपर जाने की बात करता है, जिससे ग्वेन गुस्सा हो जाती है। फिर केविन ग्वेन को मकड़ियों के नाम पर डराने लगता है, जिससे अब ग्वेन भी डर रही थी कि तभी बेन को पानी में गूप का एंटी ग्रेविटी प्रोजेक्टर मिलता है और नीचे से गूप बेन को अपने अंदर ले लेता है। ग्वेन और केविन बेन को बचाने आते, पर गूप उन दोनों को दूर फेंक कर उन पर ऊपर लगे पाइप्स गिरा देता है।
तभी बेन चुपके से वॉच को दबा देता है और सोमफायर में बदल जाता है। गूप भागने की कोशिश करता है। बेन उस पर जैसे ही आग के गोले फेंकने वाला था, ग्वेन उसे मना करती है, ये गटर मीथेन गैस से भरा है। लेकिन तब तक देर हो गई थी और अंदर एक जोरदार ब्लास्ट हो जाता है। बेन और ग्वेन केविन ऊपर आ जाते हैं। ग्वेन और केविन बेन से बहुत गुस्सा होते हैं। आ गया स्वाद। बेन उनसे सॉरी कह ही रहा था कि तभी बेन की खोपड़ी उड़ जाती है जो कि गूप ने उड़ाई थी और बॉडी को भी धीरे धीरे उड़ा रहा था। वो बेन की हरी चटनी बना देता है, पर बेन रीजनरेट हो जाता है, जिसको देखकर गूप दुम दबाकर भागने लगता है। पर बेन अपना हाथ लंबा करके गूप का एंटी ग्रेविटी प्रोजेक्टर खींचकर गूप को भी अपनी ओमनिट्रिक्स के अंदर खींच लेता है। अब सिर्फ वेबिक बचा था, पर Vilgax के साथ फाइट आधे घंटे बाद थी और वेबिक तक पहुंचने में भी आधा घंटा लगना था। तभी ग्वेन के बैच पर ग्रैंडपा का कॉल आता है। वो कह रहे थे Vilgax प्लम्बर्स की जिम्मेदारी है, तुम अभी भी बच्चे ही हो बेन, इसलिए मैं लड़ूंगा। बेन कहता है लेकिन उसने मुझे चुनौती दी है, ओमनिट्रिक्स मेरे पास है। ग्रैंडपा कहते हैं तुम्हारे पास एक घंटा भी नहीं है। ग्वेन बेन को बताती है वेबिक के बगैर तुम Vilgax को कैसे हरा पाओगे, पिछली बार उसी से तुम जीते थे। फिर हम युद्ध के मैदान में स्कल को देखते हैं जो कहता है ये लड़ाई सभी न्यूज़ों में दिखाई जाएगी और Vilgax की सेना हमारे ऊपर ही है। अगर तुम्हारा बेन लड़ने नहीं आया तो Vilgax वैसे ही जीत जाएगा। उसके इतना बोलते ही बेन जेटरे बनकर वहां पर आ जाता है, ये कहते हुए अगर Vilgax डरकर पीछे हटा तो मैं जीत जाऊंगा ना, उसके बाद मैं तुम्हें अपने यहाँ नौकरी पर रखूंगा, नौकरी करोगे ना मेरे पास। स्कल बोलता है देख लेंगे, अब मेरे लॉर्ड आ रहे हैं। और ऊपर से एक आग के गोले के साथ Vilgax की धमाकेदार एंट्री होती है, जो कहता है बेन 10 मैं तुम्हें ख़त्म करने आया हूँ, तुम तैयार हो ना, तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश? बेन बोलता है डायलॉग बाजी छोड़कर लड़ाई शुरू करें, मुझे सुमो स्लैमर्स भी देखना है। जिसको सुनकर Vilgax सीधा बेन पर अपनी तलवार से हमला करता है। Vilgax उस पर रेड लेजर मारकर एक मुक्का मारकर दूर पानी में फेंक कर उस पर लगातार एक के बाद एक पंचेस मारने लगता है, जिससे बेन घायल होकर बिगचिल में बदल जाता है और Vilgax को बर्फ से जमा देता है। बेन कहता है कोई विलगी आइसक्रीम खाना चाहेगा, पर Vilgax आई लेजर से उस बर्फ को तोड़ देता है। बेन गायब होकर Vilgax से बच रहा था, पर Vilgax हाथ पर सील लगाकर बेन को पकड़ लेता है और एक तगड़ा शॉक मारता है और बेन जमीन पर आ गिरता है। पर बेन नीचे से ऊपर ह्यूमंगोसौर बनकर आता है। उनके पंचेस जैसे ही आपस में टकराते हैं तो चारों तरफ धुआं हो जाता है। फिर धुआं हटते ही हम देखते हैं बेन का सिर तो Vilgax के पैरों के नीचे दबा है और वो उसके सिर को और नीचे दबाते जाता है कि तभी ग्वेन और केविन आकर बेन को चीयर करते हैं, उससे मत डरो बेन, तुम्हारे पास ह्यूमंगोसौर से भी बड़ा एलियन है। इतना कहते ही उनके पीछे वेबिग आ जाता है। वेबिग बेन को बचा लेता है और बेन तुरंत ही वेबिग को ओमनिट्रिक्स के अंदर खींच लेता है।
फिर बेन वेविंग में बदलने की कोशिश करता है पर क्रोमास्टोन में बदल जाता है और लेजर मारकर Vilgax को दूर गिरा देता है। अब Vilgax अपनी तलवार पर डायमंड लगाकर बेन की रेनबो लेजर को रोकते जाता है और उसकी ओर आगे बढ़कर उस पर तलवार से अटैक करके उसको पूरी तरह से तबाह कर देता है, जिसको देखकर सभी मायूस हो जाते हैं। बेन मारा गया। Vilgax जोर से चिल्लाता है, मैं जीत गया, और स्कल बेन की ओमनिट्रिक्स Vilgax के पास लाता है और उसे देने ही वाला था कि तभी ओमनिट्रिक्स तेजी से चमकने लगती है और क्रोमास्टोन दोबारा एक होने लगता है और बेन अचानक से डायमंड हेड में बदल जाता है और Vilgax पर ताबड़तोड़ हमला कर देता है, जिसकी Vilgax को उम्मीद तक नहीं थी। वो Vilgax पर अपने बनाए काफ़ी बड़े बड़े डायमंड के टुकड़ों को डाल देता है, जिनके नीचे Vilgax दब जाता है। बेन कहता है, हार मानते हो, और Vilgax अपनी हार मान लेता है। ग्रैंडपा आकर कहते हैं, गैलेक्सी के नियमों के मुताबिक तुम हार गए हो Vilgax, अब तुम वापस लौट जाओगे और यहाँ कभी हमला नहीं करोगे। Vilgax हाँ कहता है और जाते जाते बेन से बदला लेने की बात भी करता है। बेन भी जोश में, हाँ ले लेना बदला, अब किसको यहाँ से, कहता है और Vilgax और उसकी सेना चले जाते हैं। आखिर में बेन अपनी टीम को thanks कहता है और इसी के साथ पार्ट 2 एंड हो जाता है। आपको बेन की ट्विस्ट वाली जीत कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय।